यकीनन कहते होंगे जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं अगर आपको सम्स के बीच में से आउट्सिंग करनी है तो यह बढ़िया शॉट है तब पीछे एक बहुत बढ़िया स्वीपर कवर लिया इनोंने यह चलाकी है लेक्स साइड पे कोई बॉल्टर पर सीधा ओम डिलिवरी कर दी हाथ पे खेल दिया ताकत आनी चाहिए थी वह आई नहीं और पेले ओर में विकेट इलिए जिसका डरता फॉर्स विकेट गोज़ दाउं वुदे सकंब तो गुद लेंच दिलिवरी दिल्ट गेंच पावर बहाइंद इस लोगे दाट रोगे दिलिवरी तो देले गेंदवाजी का फैसला किया तो मुझे लगा कि शायद चूप करके को कि शार्जा में अब बहुत कम ऐसे टीमें रहती है जो कि पहले गेंदवाजी करते हैं और देकिए बहुत सोर समझ के बाद 4-5 अबील के बाद हम पायर ने अब आए तो इसके लिए रिव्यू तो बनता है कि अब बाउंस बिल्कुल भी नहीं हुई बाल इस मौके पर और पूरी तरह से चूप के सबसे बहुत देखा जाएगा जहां कोई भी शक्राइची नहीं है यह देखना ज़रूरी कि किस तरीके से बाउंस जैसा आपने काया बिल्कुल भी नहीं और ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके का प्रोजेक्शन है जो इस एंगल से बॉल आई है यहाँ पर यह रिव्यू बदलना चाहिए यह डिसीजिजिन बदलना चाहिए तो जो ब्लॉक वोल में हुआ है बहुत मुश्किल यह पर जो बर्जी के यह अंचुवन के लिए मुसीबत का सबब और क्या गेंद है यह क्या गेंद बार-बार कर सकते हैं सी लो जी यह तो कबाल की अगर यह गेंद बार-बार कर सके तो इनने तुम आई फिल में खेला लोगा हुआ है बड़ा शॉट लेकिन वहां पर रफील्डर मौजूद एक ही रन मिलेगा दो वर्स के समाप्ती पर 11 पर दो भूच पूरी दबाग अच्छी हाइट है और बाउंस कितना अच्छा है उसकी बदावलत यह चौका मिल गया क्योंकि पेस से बाल जो बाता है तो आपका टाइमिंग अच्छ हो जाता तो उससे क्या होता यादे ताज होती है ओ और अच्छी पेस है प्रिंस की इसे चौका मिल जाएगा अच्छी पेस बाउंस के और इसकी जरूरत है इसे बिल्कुल इन पर निव बहर करता है गेम और यह उठाद या है जो एक तरह दो रण हो गए असमान से बाते करती हुए अब बहुत मुश्किल है राधित्या ने लॉफ्ट कर दिया ओवर दे कावर्स बहुत जरूरत है बाउंडियों की और हाथ से निकलता हुए दिख रहा है शॉट बॉल गुमा दिया है मिड़ी केट की तरफ और यह छक्का है साथा पेस ओन दो बॉल दे नहीं रहें तो जितना दम है वो बलेबास को जिनरेट करना पड़ रहा है अपने शॉट में यह देखिया पैड लाइन पर डालेंगे तो हश्र होगा यह चार रन बैकवड्स क्वेले की तरफ और उमीदें बरकरार हैं बोचपूरी दबंक्स की अधिया मिड्विकेटर तरफ उठाया है दो रन के लिए आख्री ओवर में 22 रन चाहिए हैं यहां से बोचपूरी दबंक्स को जीतने के लिए मामला बहुत मुश्किल दिखता हूँ लेकिन अगर कोई उमीद की किरन है तो यह कि अधित्या क्रीश पे बने हुए 36 पर वहीं बात करनी पड़ी कि जिस तरह के यह वर्च अखरी से बड्राइब और अखरी छे बाले हैं अखरी इस है बाले हैं और दो डूस्ट बैसमान हैं तो वह लिए नवगए से सफट्रेश में डेवले इसे नियुए उस जिए आखरी है गोश्वल्सावे आजैन विए पर यहां सिंगने नहीं अबढ़ एक बाहर की गें डाले एक आपसाइड उप्साइड फूलिश यहां पे विकेट मिले का मॉका है ओ कैच चुट गया और यह कैच जो डॉप गुआ है महंगा साबी इसलिए वहाँ क्यूए किविए दो रॉन भी लेली ए बैटर्स ने गिवन दे सिनारियो इडों तिक सुट गॉब अविड मैंद अलंग अग इस नॉट गॉट पर फोर और शेक देखिये काफी एर टाम था इस बाल पे टाइम था फील्डर को अंदर आने के लिए बॉल के बट लेंथ बाल फिर से उठाया है और एक चुका यह मैच बहुत रोमांचक बन रहा है क्योंके अब 13 रंच रही है तीन गेंदों में जीतने के लिए बोच्पुरी रबंक्स को फिल्कुल वालिटी शॉट पुलिश बॉल और अंदर आके लॉगाउन पे बायान वे रनों की साज़दारी हो गई है इन दोनों बैटर्स के बीच एक और हवा में खेला हुआ शॉट है दो रन की तलाश होगी जियां और दो असानी से मिल जाएंगे अने अब 46 में पहुंच गया है अधित्या होजा बहुत इंपोर्टन गेंदारी है एकी रन मिलेगा दो के लिए वापस अना चाहते हैं जी नहीं एकी रन मिलेगा एक्साइटिंग अख्री दो वार्टन गया है ये गें लान डाल के और तेलगू वारीज आपक गोड्यस अना ट्रीज़ बेडाल के नहीं टाना आपर एक्परिश्ट चैना घया बार्टन गया गया एक्साइटरे वहांट अड्यां गया आपके वार्टन गया ट्यां वेले of the match